दोस्तों आपने study के बहुत सारे tips देखे हूँगे इसलिए मैं आपको वो सब tips नहीं बताऊंगा जो 99 پ्रतिशत लोग बताते हैं जो आप मैंसे बहुत लोगों को पहले से ही बता है मैं आपको वो tips बताऊंगा जिन पर सिर्फ professionals या highly qualified लोग बात करते हैं दोस्तों determination बहुत important है आपकी study के लिए जैसे for example आप ये ठान लो कि मैं अपनी पढ़ाई करे बिना खाना नहीं खाऊंगा या phone चेक नहीं करूंगा जिसकी वजह से आपका पढ़ाई में focus रहेगा डेली आप ये determination कर लो कि मैं phone को हाथ नहीं लगाऊंगा जब तक एक घंटा पढ़ाई ना कर लो इसे practice करते करते आपकी habit बन जाएगी एक घंटे पढ़ने की दोस्तों डेली रूटीन का भी हमारे body और mind पर बहुत अजर पढ़ता है हमें सुबह साड़े चार पर उठना चाहिए पढ़ाई करने के लिए क्योंकि इस समय हमारा mind fresh होता है और study करने में focus रहता है आप रात में 10 से साड़े दस तक सो जाए ताकि आप साड़े चार बजे सुबह तक उठ सके और दिन में minimum 30 से 45 मिनट ही rest करना चाहिए दिन में ज्यादा rest करने से mind disturb होता है और हमारा focus weak होता है दोस्तों संगती का भी हम पर बहुत अजर होता है हमारे जैसे दोस्त होते हैं वैसा ही हमारे thoughts बनते हैं आप ऐसे दोस्तों के साथ रहना बंद कर दें ज नमर चार भगवान का नाम कितने ही लोगों को नहीं पता कि भगवान का नाम क्यों लेते हैं और इसका क्या फायदा है तो बहुत समय पहले दो scientist जिनका नाम डॉक्टर एंड्रियो न्यूबर्ग और डॉक्टर H.G. क्यों निग है इन्होंने एक research करी और पता चला कि जल्दी उठकर पढ़ाई करने से पहले सिर्फ दो मिनट भगवान का नाम लेना चाहिए जैसे आइसकान के founder आचार्य एसी भगती वेंद्रस्वामी प्रभु पता भी बोला करते थे You simply chant the Hare Krishna Mahamantra and hear it, everything that you want, it come to you चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाले ताकि आपको आने वाली useful वीडियो की notification मिल जाए जैसे ही हम वीडियो अपलोड करते हैं धन्यवाद